Hi my angels, welcome back to my channel and thank you so much guys for watching me again. तो आज की मेकअप लुक टाइटल वगैरह से तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मैंने आज Hania Amir inspired makeup look किया है। ये मेकअप लुक आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, तो मैंने सोचा मैं भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। और ये जो मेकअप लुक है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। देख सकते हो एक soft party glam makeup look है और मुझे लगता है इस फेस्टिव सीज़न में ये वाली मेकअप लुक एकदम परफेक्ट है। आप सामने ही दुर्गा पूजा आ रही है, दुर्गा पूजा में क्रिएट कर सकते हो, दिवाली में क्रिएट कर सकते हो। और उसके साथ साथ आज का ये मेकअप लुक मैंने Ny Bae one brand makeup tutorial किया है। सो आप लोग अगर जानना चाहते हो then please keep watch my video till the end. तो सबसे पहले स्किन केयर से स्टार्ट कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पे लिया है एन वाई बे का ये स्किन न्यूट्रीलाइज़र और इसको मैं एज ए टोनर अपने पूरे फेस पे स्प्रे कर लूँगी एंड थोड़ी देर के लिए एब्जॉर्ब होने दूँगी। ये जिनकी कम्बिनेशन टू ऑयली स्किन है उनके लिए काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये आपके ऑयल को कंट्रोल करता है, आपके सीबम को कंट्रोल करता है, आपके डैमेज स्किन को रिपेयर करता है। उसके बाद मैंने लिया है एन वाई बे का ये स्किन फीडेंट सीरम। ये सीरम मुझे बहुत पसंद आता है। अगर आप भी मेरी तरह नॉर्मल टू ड्राई स्किन के हो तो ये वाला सीरम ट्राई करके देख सकते हो। इसका जो फार्मूला है, टेक्सचर है, वो नॉन ग्रीसी फार्मूला है, मतलब चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं है, बट आपके स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट एंड मॉइस्चराइज करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसको मैंने अपने पूरे फेस पे एंड नेक पे अप्लाई कर दिया है। Then मैंने लिया है एन वाई बे का ये येलो कलर करेक्टिंग प्राइमर। इसके फोर वेरिएशंस है, आप अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग प्राइमर को चूज़ करना। जैसे कि मैंने ये येलो वाला लिया है, ये जो येलो वाला है ये थोड़ी सी ब्राइटनिंग इफेक्ट देने में और उसके साथ साथ पोर्स को एंड फाइन लाइन्स को ब्लर आउट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। उसके साथ साथ ये जो प्राइमर है आपके मेकअप को भी लॉन्ग लास्टिंग बनाती है एंड आपके फेस को एकदम स्मूथ बना देती है। Then मैंने अप्लाई किया है एन वाई बे का ये स्ट्रोब क्रीम। ये स्ट्रोब क्रीम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, काफ़ी नेचुरल सा एक ग्लो आपको प्रोवाइड करता है। अगर आप डेली बेसिस के लिए, डेली यूज़ के लिए कोई अच्छा सा स्ट्रोब क्रीम ढूंढ रहे हो ना, तो ये एकदम बेस्ट ऑप्शन है। अफोर्डेबल प्राइस में भी आती है एंड उसके साथ साथ ये आप बीबी क्रीम के अंदर, फाउंडेशन के अंदर या फिर इसको ऐसे ही अप्लाई कर सकते हो आपके स्किन के अंदर। एंड आप देख सकते हो अप्लाई करने के बाद मेरी स्किन इंस्टेंटली कितनी ज़्यादा हेल्दी लग रही है, कितनी ज़्यादा ग्लोई एंड ड्यूई लग रही है। तो हानिया का जो स्किन है वो नेचुरली बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बट मेरी स्किन उतनी ज़्यादा ग्लोई नहीं है, तो मैंने इसको अप्लाई किया है। Then मैंने लिया है एन वाई बे का ये स्किन फीडेंट फाउंडेशन। ये फाउंडेशन मेरी काफ़ी ज़्यादा फेवरेट फाउंडेशन है। पहली बात तो ये अफोर्डेबल प्राइस में आती है, दूसरी बात ये मीडियम टू बिल्डेबल कवरेज है इसकी एंड उसके साथ साथ वाटर प्रूफ भी है एंड इसका जो टेक्सचर है ना काफ़ी स्मूथ है, इजीली ब्लेंड हो जाती है एंड ब्लेंड होने के बाद आपको एक ड्यूई फिनिश देती है।
तो जिनकी नॉर्मल टू ड्राई स्किन है उनके लिए ये फाउंडेशन एकदम बेस्ट है। तो मैंने पहले डॉट डॉट करते हुए अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। Then एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ। तो फाउंडेशन ब्लेंड होने के बाद आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ड्यूई लग रही है। उसके बाद मैंने लिया है एन वाई बे का ये कंसीलर, ये उनकी न्यू लॉन्च कंसीलर है और इससे मैं अपने फेस के हाईएस्ट पॉइंट को हाईलाइट करूँगी। तो आ, मैं एक बात बोल देती हूँ, अगर आप अपने डार्क सर्कल को या फिर अपने पिगमेंटेशन को हाइड करना चाहते हो ना, तो आ, उनका एक ऑरेंज कलर करेक्टर भी आता है कंसीलर में ही, उसको आप पहले यूज़ कर लेना। आ, मेरे फेस पे इतना ज़्यादा पिगमेंटेशन नहीं है तो मैं यहाँ पे हाईलाइटिंग कंसीलर ही यूज़ कर रही हूँ। ये कंसीलर मीडियम कवरेज है इसकी, बट इसको आप बिल्ड कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है एंड बिल्कुल भी जल्दी ड्राई नहीं हो जाती है, क्रीज नहीं हो जाती है जल्दी। आप देख सकते हो कितनी जल्दी जल्दी ये ब्लेंड हो रहा है एंड कवरेज आप देख सकते हो, मतलब इतना ज़्यादा बुरा भी नहीं है और इतना ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। प्राइस के हिसाब से ये कंसीलर मुझे ठीक ठाक लगा। तो सब कुछ मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद मेरी फेवरेट प्रोडक्ट आती है, यह है एन वाई बे का cream blush. Oh my god, इस ब्लश के बारे में मैं क्या कहूँ गाइज़, इतना पसंद आया मुझे, इतना ज़्यादा नेचुरल सी एक लुक प्रोवाइड करती है ना आपको। तो ये जो है ये थोड़ी सी peachy pink kind of coral pink kind of shade है, तो ये फेयर टू मीडियम स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। तो इसको मैंने अपने एप्पल्स ऑफ my cheeks पे, थोड़ी सी नोज़ पे एंड चिन पे अप्लाई कर दिया है। एंड हानिया का जो ब्लश है ना वो काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है एंड थोड़ी सी कश्मीरी ब्लश हम जिस तरीके से अप्लाई करते हैं ना उसी तरीके से उनकी ब्लश अप्लाई किया होता है, काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगता है एंड ऑल्सो नेचुरल भी लगती है। तो इस वजह से मैंने ये क्रीम ब्लश अप्लाई किया है। इसको मैं अपने फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड कर रही हूँ, बट आप चाहो तो ब्यूटी ब्लेंडर या फिर ब्रश की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो। एंड ये ब्लश ब्लेंड होने के बाद आप देखना कितनी नेचुरल सी लुक आएगी। ऑल्सो आपके स्किन को एकदम ड्यूई एंड ग्लोई बना देगी। लाइक आप देख सकते हो मैंने कोई हाइलाइटर अप्लाई नहीं किया है, बट स्टिल मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है। उसके बाद मैंने सेम क्रीम ब्लश को ही अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई कर दिया है, क्योंकि आज मैं कोई आई शेडो अप्लाई नहीं करूँगी। मैंने पहले ही कह दिया था ये जो मेकअप लुक है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बट सिंपल में ही ये बहुत ही ज़्यादा गॉर्जियस है। तो इसको मैंने अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई करके फिंगर से ही ब्लेंड कर दिया है। Then मैंने लिया है एन वाई बे का ये ट्रांसलूसेंट लूज पाउडर और एक फ्लफी पाउडर ब्रश लेके मैं सबसे पहले अपने अंडर आई एरिया को सेट कर रही हूँ, क्योंकि अंडर आई एरिया में हमेशा जल्दी क्रीज़ आ जाती है, तो हम सबको सबसे पहले अंडर आई एरिया को ही सेट करना होता है। उसके बाद जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया है उस जगह को मैं अच्छे से सेट कर लूँगी, या फिर आप लोगों की जहाँ पर बहुत ज़्यादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा ऑयल आ जाती है मेकअप करने की थोड़ी देर बाद ही, उस जगह को आप लोग अच्छे से सेट कर लेना। सिर्फ जहाँ पे मैंने क्रीम ब्लश अप्लाई किया है उस जगह पे मैंने पाउडर को अभी तक अप्लाई नहीं किया है। Then मैंने लिया है एन वाई बे का ये थ्री इन वन पैलेट। ये पैलेट मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूँगी गाइस, जो, जो लोग अफोर्डेबल प्राइस में ना एक अच्छा सा ब्रॉन्ज़र, ब्लश, हाइलाइटर पैलेट ढूंढ रहा है उनके लिए ये पैलेट बेस्ट ऑप्शन है। 300 टू 350 के अंदर आ जाता है। तो इस पैलेट में से जो ब्लश शेड है ना उसको लेके मैंने अपने क्रीम ब्लश को सेट कर लिया है। रिमेंबर, अगर आप कोई क्रीम ब्लश अप्लाई कर रहे हो या फिर कोई भी क्रीम प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो ना, तो उसको सेट करने के लिए हमेशा पाउडर प्रोडक्ट का यूज़ करें, इससे और भी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है आपकी मेकअप। Then blush को अप्लाई करने के बाद मैंने अपने आईलिड को भी सेम ब्लश से सेट कर लिया है, क्योंकि मैंने अपने आईलिड के ऊपर भी क्रीम ब्लश को अप्लाई किया था पहले। अच्छे से मैं ब्लेंड कर दूंगी एंड इस ब्लश की पिगमेंटेशन जस्ट वाव है, बहुत ही अच्छा पिगमेंटेशन है इस पैलेट की। एंड थोड़ा सा मैंने अपनी लोअर लैश लाइन पे भी एक डेप्थ लाने के लिए ब्लेंड कर दिया है। उसके बाद सेम पैलेट में से जो ब्रॉन्ज़र था आ, उसको लेके मैं जस्ट थोड़ा थोड़ा बहुत ही हल्के हाथों से मेरी चिक बोन्स पे अप्लाई कर रही हूँ, थोड़ा सा अपनी फोरहेड पे अप्लाई कर रही हूँ और थोड़ा सा मैं अपनी चिक बोन्स पे अप्लाई करूँगी। बहुत ही हल्का सा, कोई हार्श कॉन्टूरिंग या फिर ब्रॉन्जिंग नहीं करूँगी, क्योंकि हानिया का जो पिक मैंने देखा था उसमें कोई कॉन्टूरिंग या फिर ब्रॉन्जिंग मुझे नज़र नहीं आई, बस उन्होंने भर भर के ब्लश लगाया था। तो इस वजह से मैं बहुत ही हल्का सा कर रही हूँ और सेम कॉन्टूर शेड से ही मैं अपने नोज़ को भी थोड़ा सा कॉन्टूरिंग कर लूँगी एंड सब कुछ अच्छे से मैं ब्लेंड कर दूँगी ताकि कोई हार्श लाइन मुझे दिखाई ना दे। उसके बाद मैंने थोड़ी सी कॉन्टूरिंग अपने लिप्स पे भी की है, क्योंकि हानिया का जो लिप्स है ना वो काफ़ी ज़्यादा you know Fuller lips है, थोड़ी सी पाउटी लिप्स है, तो वही लुक अचीव करने के लिए। उसके बाद एन वाई बे का ये आई शेडो पैलेट लिया है, इसमें से जो डार्क ब्राउन शेड है उससे मैं अपने आईब्राउज़ को फिल कर लूँगी। तो मेरे पास कोई आईब्राउ फिलर नहीं था, इस वजह से मैंने ये आई शेडो पैलेट से ही कलर पिक किया है। तो अगर आपके पास कोई ब्राउ पोमेट या फिर आईब्राउ फिल करने की प्रोडक्ट नहीं हो तो आप किसी भी आई शेडो पैलेट में, आप कोई भी आई शेडो पैलेट ले लो, उसमें ब्लैक एंड ब्राउन तो रहता ही है, उसमें से ब्राउन कलर शेड को पिक करके अपने आईब्राउज़ को फिल कर सकते हो। बहुत ही नेचुरल सी तरीके से मैंने अपने आईब्राउज़ को फिल किया है एंड ऑफ कैमरा पे मैंने अपनी दूसरी आईब्राउज़ को भी फिल कर लिया है।
उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी आईलाइनर। एन वाई बे का ये वाटरप्रूफ आईलाइनर है, मेरी काफ़ी ज़्यादा फेवरेट आईलाइनर है। ईज़िली इससे आप एक विंग लाइनर ड्रॉ कर सकते हो और सबसे जो ख़ास बात है ना, ये एकदम वाटरप्रूफ है, आ, बहुत ही अच्छा है और अफोर्डेबल प्राइस में भी आता है। तो इससे मैं एक छोटी सी विंग लाइनर ड्रॉ कर लूँगी, क्योंकि हानिया ने भी एक विंग लाइनर ही ड्रॉ की थी, लेकिन उनकी जो विंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा छोटी थी। तो सिंपल सा एक विंग लाइनर ड्रॉ कर लिया है। देन मैंने अपने मेकअप को सेट करने के लिए एन वाई बे का ये मेकअप सेटिंग स्प्रे लिया है। ये ड्यूई मेकअप सेटिंग स्प्रे है और इसके अंदर पिंक पर्ल है। लाइक आप इसको अप्लाई करने के बाद देखोगे आपकी जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ग्लो करने लगती है एंड थोड़ा सा ना इसके अंदर पिंक शिमर होने की वजह से थोड़ी सी पिंकिश पिंकिश ग्लो भी आपको दिखाई देगी। तो आप देख सकते हो अप्लाई करने के बाद कितना ज़्यादा ग्लोई लग रही है। उसके बाद जो है ना मैंने फिर से थोड़ी सी ब्लश अप्लाई कर दिया है, क्योंकि जो ब्लश है ना वो बहुत जल्दी फेड हो जाता है एंड आज का जो मेकअप लुक है उसमें ब्लश ही सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है। तो उसके बाद मैंने सेम पैलेट से हाइलाइटर लिया है। एक फ़ैन ब्रश की हेल्प से मैं अपनी फेस की हाईएस्ट पॉइंट पे हाइलाइटर को यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही हल्के हाथों से मैं यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल भी ज़्यादा अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा आज का मेकअप लुक बहुत ज़्यादा नेचुरल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ग्लैम मेकअप लुक है ये। तो एकदम सब कुछ मैंने किया है, लेकिन सब कुछ हल्का हल्का मैंने किया है, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने नोज़ पे भी अप्लाई कर रही हूँ एंड उसके बाद सेम हाइलाइटर से मैंने अपने आईज़ के इनर कॉर्नर्स को भी हाईलाइट कर लिया है। इनर कॉर्नर्स हाईलाइट करने से आपके आईज़ और भी ज़्यादा ओपन अप लगती है। देन सेम जो ब्लश मैंने अप्लाई किया था उसको मैंने अपने लिप्स पे अप्लाई कर दिया है, क्योंकि एन वाई बे का कोई लिपस्टिक इस तरीके की, इस कलर की मेरे पास नहीं थी, तो मैंने इसी ब्लश को अपने लिप्स पे एज अ लिपस्टिक अप्लाई कर दिया है। And guys here is my final look. मैंने बड़े बड़े झुमका पहन लिया है एंड वाइट रोजेस के बगैर ये मेकअप लुक तो इनकम्प्लीट था। तो मुझे लगता है ये एक perfect festive glam makeup look है। आप लोग बताना आप लोगों को कैसी लगी ये मेकअप लुक। बहुत ही ज़्यादा इजी है इस मेकअप लुक को क्रिएट करना और बहुत ही ज़्यादा क्लासी भी लग रही है, है ना। तो आप किसी भी आउटफिट के साथ ये वाले मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो। तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना और पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए आप लोगों से मैं मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।